प्रिय भक्तों, जय माता दी। जिन कन्याओं का किसी कारण से भी विवाह तय नहीं हो पा रहा है, विवाह कहीं तय हो जाता है तो विवाह नहीं हो पा रहा है, कई प्रकार के अवरोध आ रहे हैं, उनके लिए आज एक रामबाण प्रयोग बताते हैं। प्रिय भक्तों, यह उपाय महागौरी देवी के पूजन का है और उसका जो विधि है उसका हम वर्णन करते हैं। इसमें जो सामग्री की आवश्यकता है सबसे पहले वह सुन लें। 108 हल्दी की गांठों की आवश्यकता है। पूजन सामग्री में एक थाली में कुमकुम रख लें, हल्दी रख लें और प्रसाद के रूप में आप छोटी वाली पूड़ियाँ यानी अठवाई जिनको बोलते हैं और उनके ऊपर चना, उबला हुआ चना रख लें और हलवा रख लें, यह उनका प्रसाद होगा। अब सबसे पहले इसका प्रयोग बताते हैं कि प्रयोग किस तरह करना है। नवरात्रि आने वाली हैं। नवरात्रि के नवमी के दिन महागौरी की पूजा होती है। नवमी के दिन प्रातः काल में स्नान इत्यादि से निवृत्त होकर के और शुद्ध होकर के यदि अपने घर में माता जी स्थापित हों तो वहाँ पे पहुँच जाएं, और यदि घर में माता जी स्थापित ना हो तो आस पड़ोस के जहाँ मंदिर हो वहाँ पे आप पहुँच करके और सर्वप्रथम महागौरी मैया का पूजन करें। पूजन में जल, कुमकुम और पुष्प और भोग लगाएं। इसके बाद में जो 108 हल्दी की गांठें आप ले गए हैं, उन 108 हल्दी की गांठों में से पहली गांठ उठाएं और हाथ में लेकर के माँ भगवती का पुनः ध्यान करते हुए यह मंत्र बोलें। मंत्र इस प्रकार है: सुन सिय सत्य अशीष हमारी, पूजहि मन कामना तुम्हारी। यह मंत्र स्क्रीन पर भी हम लिख रहे हैं। इस मंत्र को बोल करके माँ भगवती के लिए वो हल्दी की गांठ समर्पित करें। पुनः एक हल्दी के गांठ रहें हाथ में और गांठ लेकर के पुनः इस मंत्र को बोलें और माँ भगवती को उस हल्दी को समर्पित करें। इस प्रकार क्रमशः 108 गांठों को समर्पित करते हुए 108 बार इस मंत्र का उच्चारण करें और माँ भगवती से पुनः विनम्र पूर्वक निवेदन करें कि हे माँ भगवती, हम आपकी आराधना कर रहे हैं, हमारे लिए सुयोग्य वर प्रदान करें। यह प्रयोग करने पर माता रानी की कृपा से छः महीने की अवधि में आपका संबंध तय हो जाएगा या विवाह हो जाएगा।
हे साधको, इसमें आप जितनी अधिक श्रद्धा पूर्वक कार्य करेंगे उतनी ही जल्दी परिणाम आएगा। यह आपकी श्रद्धा पर निर्भर करता है। इसके प्रयोग से कई कन्याओं को सुयोग वर की प्राप्ति हुई है, इसलिए यह प्राचीन काल से सुपरिचित और प्रचलित प्रयोग है। नमस्कार, जय भवानी, जय माता दी।